India और bangladesh के बीच में जो T20 series शुरू होने वाली है, उस सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया गया है और इस टीम में एंट्री हो चुकी है पेस सेंसेशनल mayank yadav की। मेरा नाम Shashank Yagnik है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप सबको बता दूं कि इस चैनल पर आपको क्रिकेट से रिलेटेड तमाम खबरें मिलती हैं, इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अब शुरू करते हैं उस टीम की बात जिसका ऐलान किया गया है bangladesh के खिलाफ होने वाली T20 series के लिए। देखिए भाई, जब जब mayank yadav के मैंने वीडियोज इस चैनल पर पोस्ट किए हैं, आप सबको वो बहुत पसंद आए और पसंद आए भी क्यों ना। mayank yadav एक ऐसा नाम है जिसने सिर्फ 3 T20 matches खेले IPL के और उसमें उसने ऐसा तहलका मचा दिया कि हर किसी के मुंह पर mayank yadav का नाम था। सिर्फ 22 साल के mayank yadav ने 155 से ज़्यादा की रफ्तार से उन्होंने बॉलिंग की है और सिर्फ भारतीय बल्लेबाजों को ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों को भी परेशान किया है, जिनको पेस बॉलिंग खेलने की, जिनको तेज़ रफ्तार खेलने की और जिनको बाउंसी पिचेस पे खेलने की शुरुआत से आदत रहती है। याद होगा ना आपको, अपनी पेस से इन्होंने ग्लेन मैक्सवेल को बीट किया था। mayank yadav का नाम अब T20 series के लिए आ चुका है। साथ में नाम संजू सैमसन का भी है, इसमें अभिषेक शर्मा भी हैं। बहुत सारे T20 वैसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने पिछली सीरीज़ में अच्छा परफॉर्म किया था, बट mayank yadav का नाम आना अपने आप में बड़ी बात है। और देखिए, mayank yadav की एज सिर्फ 22 साल है और वो 3 T20 matches में ही सिलेक्टर्स को कुछ ऐसा दिखा, BCCI के अधिकारियों को कुछ ऐसा दिखा कि mayank yadav को बॉलिंग कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, NCA में mayank yadav को बुलाया गया और उसके बाद जो इंजरीज हुई थी उनको IPL में रिकवरी हुई उनकी NCA में, और उनके कोच ने भी पूरा पूरा क्रेडिट दिया VVS Lakshman को, जिस तरीके से उनके ऊपर काम किया और अपनी पहली पसंद बना करके mayank yadav को सबने जो सराहा उसके लिए। अब ज़रा मैं एक एक करके आपको नाम बता देता हूं जो इस सीरीज़ के लिए ऐलान किया है। सूर्य कुमार यादव कप्तान रहेंगे, अभिषेक शर्मा, साथ में संजू सैमसन नंबर 3 पर, रिंकू सिंह, हार्दिक पंड्या की वापसी यहां पर आपको दिखाई देगी। उसके बाद फिर रियान पराग, नीतीश कुमार रेड्डी का भी नाम यहां पर आया। जब पिछली बार जिम्बाब्वे के खिलाफ जो सीरीज का ऐलान हुआ था उसमें नीतीश का नाम था, बट इनको इंजरी हुई, कुछ कुछ दिक्कतें थीं, उस वजह से इनका नाम वहां पर नहीं जा पाया, ये वहां नहीं खेल पाए। अब उसके बाद बता दूं, शिवम दुबे का नाम यहाँ पर है, वॉशिंगटन सुंदर का नाम यहाँ पर है, रवि बिश्नोई हैं, वरुण चक्रवर्ती को भी मौका मिला है यहाँ, जितेश शर्मा को मौका मिला है, उसके बाद में अर्शदीप को मौका मिला है, हर्षित राणा को मौका मिला है और mayank yadav को मौका मिला है।
Mayank yadav का नाम है ना, अपने आप में इतनी ज़्यादा चर्चा उस नाम की इसलिए हो रही है, एक तो एज कम, उसके बाद उस रफ्तार के साथ कंसिस्टेंट रहना, वो गेंदबाजी करना काबिल तारीफ वाली बात है इनके लिए। और इनके कोच ने बचपन से जिस तरीके से इनको ट्रेनिंग दी है वो ख़ास तौर पर दिखाई देती है कि टेक्निकली कितने ज़्यादा साउंड है। अब ऑब्वियसली अभी बॉडी उनकी ग्रो हो रही है, मसल्स उनकी बॉडी में ग्रो हो रहे हैं और उसके साथ ही जब इतनी रफ्तार से गेंदबाजी करते हैं बॉडी पर लोड भी पड़ता है, जिसकी वजह से इंजरी भी हुई। बट एनसीए में उनको प्रॉपर ट्रीट किया गया, रिहैब उनका हुआ और सिर्फ 2 महीने पहले उन्होंने गेंदबाजी करना दोबारा से शुरू किया था। और उसके बाद उनकी गेंदबाजी देखते हुए, उनकी काबिलियत देखते हुए उनको बांग्लादेश के खिलाफ मौका मिल चुका है T20 series में। उम्मीद करते हैं आने वाले समय में ये बाकी फॉर्मेट्स के लिए भी चुने जाएंगे। बट mayank yadav का नाम आने से भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी है। वो जो मज़ा रहता है ना भारतीय गेंदबाजों का, विदेशी बल्लेबाजों को डरा करके आउट करने वाला, वो mayank yadav के अंदर दिखाई अभी से दे रहा है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिएगा और साथ में आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्रिकेट जगत की तमाम खबरें इसी तरह से देखने के लिए।